बोले मंत्री बीजी कल्ला विधायकों की शिकायतों को लेकर बोले कल्ला कहा सच को नहीं है कोई आच जिनोंने लगाए हैं आरोफ वही बताए इस बारे में मेरे घर के दर्वाजे हमेशा खुले रहते हैं मैं हर आने वाले से मुलाकात करता हूँ अजय माखन के मंत्र पर बोले बीजी कल्ला इस मंत्र से भी कुछ अच्छा भी बाहर निकल कर आएगा शिरी गंगार अगर में शिव मंदिर में जलाविश्यक के सवाल पर कहा कि मैं हमेशा से शिव भक्त हूँ पहली बार नहीं पूजा अर्चना की है अजय में जलाविश्यक के बारे में कुछ बिंदू आजये तो उसकी जाच कराना गुना एंगा उस्तरी जाच हो रही है इदर चिकित्सा मंतरी डॉक्टर अगुश शर्मा ने भी अजय माकन को फीड़बैक दिया है जिसके बाल मीडिया से बातचीत करते हुए रखुश शर्मा ने कहा कि किसी भी मंतरी की कोई शिकायत नहीं की गई है सरकार के सभी मंतरी बहतर तरीके से काम कर रहे हैं और रखुश शर्मा ने कहा मेरे खलाब जान बूच कर खबरे चलवाई गई हैं रखुश शर्मा ने मंतरीयों को हटाने की खबरों का भी खंडंग किया है कांग्रेस प्रदेश प्रबारी अजे माकन दो दिन से विदान सभा में विधायकों के साथ संभाद कर रहे हैं अभी चिकित्सा स्वास्ते मंतरी रखुश शर्मा फीडबेक देखा हैं उनसे बात करते हैं कि यह जो दो दीवश्य फीडबेक चल रहा है उसके पीछे क्या मन तब है कॉंग्रेस को मजबुत करना और पाद की की पुरानी परंपरा रही है अभी भी है माकन चाहिए उसलिया कैसे मंतरियों कर रहा है कि मंत्रों के खिलाब सिकाईद दिए कुछ विदायकों की वापस सरकार तो कांग्रेस की वैसौ जो जन घोशना पत्र अमने जारी किया था 18 बें 501 वादे किये थे हमने 64% परसेंट पर काम पूरा हो चुका 28% पर काम पाइपलाइन में है 92% वाइदे हमारी सरकार पूरा कर चुकी है जब कि ढही साल हो यह भी मंत्री मंदल विस्तार को लेकर भी क्या इसमें को चर्चा और इस ऐसे राइस स जो गुट कहा जा रहा है कि 弟ो जार्ट 1923 में दो गुट है वो एक साथ रहेंगे तो यह अगे परभश कोई गुट नहीं है यह तो पूरी पर्टि एक जुट है कोई दिख़र नहीं यह के ते स्वास्ते मंत्री रगुश फर्मा जिननों उन्हें कहा कि पूरी पार्टी एक है कांग्रेस में कोई गुट नहीं है ने मन बेद हैं केवल मत बेद हो सकते हैं लेकिन मन बेद नहीं है ऐसे में उन्होंने दावा किया कि 2023 में कांग्रेस वापस सत्ता में रिपीट करेगी केमरामेन विजे के साथ विश्नु शर्माजी मे अपने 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 दावें हैं, अपने अपने अरोप हैं, अपने अपने खंडन हैं, अंदर क्या हुआ है ये किसी को नहीं पता संजे, लेकिन जो खबरें आई, वो विधायकों के जरिये ही आई और ना केवल रगु शर्मा, बलकि बिडीकला भी कह रहे हैं कि जो आरोप लगा रहे हैं या जो जीनों ने शिकायते की हैं, वो शिकायतों को साबीत करें, केवल आरोप लगाना जो है, वो काफी नहीं है, सबसे आसान काम होता है ये, और चिकिसा मंत्री भी यही कह रहे हैं कि पार्टी और सरकार का ये फीडबेक कारेकरम होता है, उसमें कुछ भी करवाई जाती हैं, लेकिन हम कल के मुगाबले संजे आज को अगर देखें, तो आज एक अलग तरीके से बात रखी गई है, कुछ ऐसे विधायक हैं, जिनोंने मंत्री मंडल में युवा विधायकों को जगे देनी की मांग की है, अभी तक हम बात कर रहे थे कि अगर पा कर कहा है, कि युवा विधायकों को भी तवज्जो मिलनी चाहिए, इसके साथ साथ एक महतपुन बात और संजेक, जो एक कौमन तोर पे निकल कर आई है, कि धाई साल का वक्त हो गया है, प्लिटिकल अपॉइंटमेंट नहीं हुए हैं, एक साल हो गया, संगठन में कारेकार उनका आज शाम को देर रात तक वापस जाने का कारेकरम था, लेकिन अब अब अजय हमाकर ने अपना एक दिन बढ़ा दिया है, और कल PCC में वो PCC के पदादिकारी और अगरिम जो संगठन हैं, उनके पदादिकारियों से संबाद करेंगे, यानि वो भी चाहते हैं कि जब फिडबेक लिया जा रहा है, तो थोड़ा सा स्कोर वाइड किया जाए, केवल विधायक नहीं, बलकि संगठन के लोगों से भी सुझाव लिये जाएं, और ताकि इसका जो असर है, इस फिडबेक का, मंतन का, व्यापक और बड़े पेमाने पर दिखाई दे, और शिकायतों पर हम यही कह सकते हैं कि पार्टी ना केवल स्विडबेक के लिए, बलकि राहुल गांदी की टीम ने अपना सर्वे करवाया है, मुख्यमंत्री अशोग गैलोद का अपना एक रिपोर्ट कार्ड है, मंत्रियों को लेकर, तो और और जो सुझाव होंगे, जो मंतन से निकले मुख्यमंत्री आवास पर, उसकी तयारियां चल रही है, आठ बजे यहां से फ्री हो जाएं अगर माकन, तो माकन का भी टाइम यही है, मुझे लगता है कि नो बजे तक आसपास हो जाएंगे, पिधायकों को आठ बजे कहा गया है, और दो दिनों का जो रिपोर्ट कार्ड है, जो मोटी मोटी बाते हैं, हाइलाइट्स जो हैं, उनको लेकर सीम के साथ वो डिसकुशन करेंगे, और एक कोशिश है कि आम सहमती से जो चीज़ें निकल रही हों, और सीम भी यही चाहते थे, यह सुझाओ, जो दरसल सीम का ही था, सीम नहीं कहा था कि आप जब न्युक कारियों का धखल है, उनकी राय सुनी जाती है, उनसे सला ली जाती है, और आज शाम को जब मिलेंगे, तो हम उसे डिनर डिप्लोमेसी भी कह सकते हैं, रातरी भोच पर सभी कट्टे होंगे, तो पार्टी में एक जुटता और नई जान फूबने की कवायत भी है, क्योंकि लिशन 2023 का बिगुल इस फिर्डवेक के बाद कॉंग्रेस बजाएगी, बड़ी बात यह है, पहला जोरूशान, क्या सचिन पाइलेट की मौझूदगी आज होगी इस डिनर में? अभी तक नहीं है संजया, अभी तक सचिन पाइलेट नहीं आए है, और लगता नहीं है, कि वो आज इस कारिकर में मौझूद रहेंगे, लेकिन चूंकि वो फ्राइट से भी आ सकते हैं, शाम तक अगर वो पहुंचना चाहें, निशी तोर पे ये बड़ा सवाल है कि सचिन पाइलेट रहेंगे या नहीं रहेंगे, और सब की नजरें इस बात पर रहने वाली है, पिल्कुल धन्यवाद इस पर तमाम जान कारिकले साफत और परी है कि शाम को डेनर डिपलो मैंसी होने वाली, यानि मुख्यमंद्र के तरब से ये सभी विधायकों को भोजन पर बु आकात कर रहें और आपने देखा रखुशर्मा ने भी तमाम आरुपों को एक तरह से खंडन किया है, तो फिलाल